दक कस्मीर फाइल्स अन्रिपोर्टेट का ट्रेलर रिलीज रुला देगी एक एक कस्मीरी पंडित की कहानी दर्द बया कर रहा है ट्रेलर नमस्कार दोस्तों मैं रतनाम चिंग और आप सबी का ट्रिकर नीज में सौगत है कस्मीरी पंडित के पलायन पर बनी बॉलिवूड फिल्म दक कस्मीर फाइल्स का एक और वर्जन दक कस्मीर फाइल्स अन्रिपोर्टेट जल्द रिलीज होने वाला है इसका ट्रेलर भी रिलीज कर दिया गया है जिसमें कस्मीरी पंडित अपनी आप्विती सुनाते नजर आ रहे हैं अपना दर्द बया करते दिख रहे हैं विवेक अगनी होतरी के निर्देशन में बनी दक कस्मीर फाइल्स 11 मार्च 2022 को रिलीज हुई थी उस वक्त इस फिल्म को लेकर जबर्दस्त विवाद हुआ था विवादों के बीच विवेक अगनी होतरी ने एलान किया था कि वो इसका अन्रिपोर्टेड वर्जन भी लाएंगे अब फिल्म का ट्रेलर आज जारी कर दिया गया है ये एक डॉक्यमेंटरी नमूना फिल्म है जिसके ट्रेलर की सुरुआत ही लोगों की बाइट के साथ होती है जिसमें वो बता रहे हैं कि उन दिनों कस्मीर में किस तरह हम क्या चाहते हैं आजारी के नारे लगा करते थे वीडियो में एक बुजर्ग महिला बता रही है कि उन्हें डर लगता था वहीं एक अन्य महिला बता रही है कि घरों के बाहर लेटर्स लगते थे कि आपके घर में इसको मारा जाएगा ट्रेलर में कस्मीरी पंडित जिस तरह अपना दर्द और आप बिती बया कर रहे हैं वो सुनकर आप भी भाबुक हो जाएंगे आपको बता दें कि दा कस्मीर फाइल को रिलीज हुए भले ही एक साल बीद गया लेकिन फिल्म की चर्चा अब तक होती है अलानकि लोगों का एक धड़ा ऐसा भी है जो इस फिल्म को बिल्कुल ना पसंद करता है और उन्होंने इसे एक प्रोपगेंडा फिल्म बताया था जिसमें कुछ रादनेता भी सामिल थे इसके लिए बिवेक अगनी होतरी को काफी ट्रोल भी होना पड़ा था लेकिन हट रोलिंग का जवाब दिया गया था फिल्म में अनुपम खेर मित्तुन चक्रवर्ती पल्लवी जोसी ने लीड रोल प्ले किया है ब्यूर रिपूर्ट रिगर न्यूज